जब कोई दोस्त तुम्हें अपना राज बताए तो समझ लेना कि वो अपनी इज़्ज़त तुम्हें अमानत दे रहा है, उसमें कभी भी ख़यानत मत करना। कुफ़र के बाद सबसे बड़ा गुनाह किसी की दिल आज़ारी है। किसी का ऐब तलाश करने वाले की मिसाल उस मक्खी जैसी है जो सारा खूबसूरत जिस्म छोड़कर सिर्फ ज़ख्म पर बैठती है। हमेशा अपनी छोटी छोटी गलतियों से बचने की कोशिश करो, क्योंकि insaan पहाड़ों से नहीं पत्थरों से ठोकर खाता है। कामयाबी हौसलों से मिलती है, हौसले दोस्तों से मिलते हैं, दोस्त मुकद्दरों से मिलते हैं और मुकद्दर insaan खुद बनाता है। जिससे ज़्यादा मोहब्बत हो उससे उतनी नफ़रत भी हो सकती है, क्योंकि खूबसूरत शीशा जब टूटता है तो ख़तरनाक हथियार बन जाता है। सबसे पहली इबादत ये है कि insaan मुसीबत में सब्र करके अल्लाह पाक से मदद का मुंतज़र रहे। लफ्ज़ insaan के ग़ुलाम होते हैं, मगर सिर्फ बोलने से पहले तक, बोलने के बाद insaan अपने अल्फाज का ग़ुलाम बन जाता है। जिसको तुमसे सच्ची मोहब्बत होगी वो तुमको फजूल और नाजायज़ कामों से रोकेगा। जो तुम्हें खुशी में याद आए तो समझो कि तुम उससे मोहब्बत करते हो, और जो तुम्हें गम में याद आए तो समझो कि वो तुमसे मोहब्बत करता है। जो ज़रा सी बात पर दोस्त ना रहे समझो वो दोस्त था ही नहीं, और जिसको ऐसे दोस्त की तलाश हो जिसमें कोई खामी ना हो उसे कभी भी दोस्त नहीं मिलता। किसी का दिल तोड़कर माफ़ी मांगना तो बहुत आसान है, लेकिन अपना दिल टूट जाए तो किसी को माफ़ करना बहुत मुश्किल है। जो शख्स हमेशा तुम्हारी खुशी चाहे उसका उदास होना तुम्हारे लिए फ़िक्र की बात है। ज़िंदगी में हमेशा अपने चाहने वालों को अपनी कमी महसूस करवाओ, मगर ये दूरी इतनी लंबी ना करो कि कोई आपके बगैर जीना सीख ले।
नामुकम्मल इल्म फ़साद पैदा करता है। वक्त और दौलत दो chezain ऐसी हैं जो insaan के अख्तियार में नहीं। वक्त insaan को मजबूर और दौलत मगरूर बना देती है। दुख में कभी पछतावे के आंसू ना बहाओ क्योंकि तुम वो खुशनसीब हो जिसे अल्लाह ने आज़माइश के काबिल समझा। जब तुम्हें ज़िक्र अल्लाह सुनना अच्छा लगने लगे तो जान लो कि तुम्हें अल्लाह से और अल्लाह को तुमसे मोहब्बत हो गई है। जो शख्स बेबसी के वक्त पाँच बार या रब्बना कहने के बाद अल्लाह पाक से जो दुआ मांगे तो अल्लाह पाक उसे कबूल करता है। दूसरों के हाल पर गौर करने से नसीहत हासिल होती है। जो शख्स अपनी कदर खुद नहीं करता, कोई दूसरा शख्स भी उसकी कदर नहीं पहचानता।